यहाँ पर आज का टॉपिक है why earthing is required, हमें भू संयोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो यहाँ पर हम आज बात करने वाले हैं why earthing is required. तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आज का टॉपिक और चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन, ध्यान से पढ़ेंगे और इसको समझेंगे क्योंकि कई बार ये क्वेश्चंस इंटरव्यू में, कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चंस में या कहीं भी आम जर्नली क्वेश्चंस के तौर पर पूछ लिया जाता है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, मैं लिख देता हूं। तो अर्थिंग के बारे में आपने सामान्य परिभाषाएं पहले ही पढ़ रखी होगी। तो अर्थिंग समझते हैं सबसे पहले कि अर्थिंग क्या होता है। भाई देखो, आईएसआई नियम के अनुसार किसी भी उपकरण के सभी धात्विक भाग को अर्थ किया जाना चाहिए। ये लाइन आप सभी ने पढ़ रखी होगी कभी ना कभी। तो अर्थिंग जो है उसका मेन फंडा क्या होता है कि वह इलेक्ट्रिक शॉक से ह्यूमन बॉडी को बचाता है। यानी कि क्या होता है कि मान लीजिए कोई भी उपकरण है, उसका ये मेटेलिक भाग है, इस मेटेलिक भाग को हमने जो है अर्थ कर रखा है। पीछे भी मैं आपको अर्थ और ग्राउंड के बारे में डिफरेंस बता चुका हूं। तो यहाँ पे इसको जो है हमने अर्थ कर रखा है। तो क्या होगा कि इस वाले भाग में यदि कभी भी लीकेज धारा, लीकेज धारा वो धारा होती है जो अपने चालक में न जाकर कहीं भी बॉडी के संपर्क में आ जाती है, तो ये जो लीकेज करंट होगी ना, इसके बॉडी के द्वारा यह अर्थ हो जाएगी, यानी कि इसके द्वारा जो ये वायर कनेक्ट है वह इसके द्वारा अर्थ हो जाएगी और हमारा जो ह्यूमन लाइफ है वो सेफ का सेफ रह जाएगा। तो यानी कि आपको इससे समझ में क्या आना चाहिए, देखिए पहला पॉइंट कि धात्विक भाग सभी जितने भी उपकरण है सबके अर्थ किए जाने चाहिए। दूसरा पॉइंट, अर्थ वायर का रेजिस्टेंस कम से कम होता है। अर्थ वायर का रेजिस्टेंस कम से कम होता है। भाई आप सभी को पता है, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी में आप पढ़ भी चुके हो कि किसी भी धारा के मार्ग में यदि कम रेजिस्टेंस की बात आएगी तो धारा वहीं फ्लो होगा, ना कि अधिक रेजिस्टेंस के द्वारा। यदि मान लीजिए इस भाग में लीकेज करंट है, कोई भी भाग हो सकता है, ये लीकेज करंट है और हम इसको छू रहे हैं, यहां से अर्थ वायर कनेक्ट है, अर्थ वायर का रेजिस्टेंस बहुत कम है, तो जैसे ही हम इसको टच करेंगे हमारा रेजिस्टेंस कुछ और होगा, वायर का रेजिस्टेंस कम है, तो होगा क्या कि इस कम रेजिस्टेंस के द्वारा धारा प्रवाहित हो जाएगी और मानव शरीर को विद्युत का झटका लगने से बच जाएगा।
So there is two required condition is that the earth wire resistance must be minimum, and the first condition is that, uh, all body parts, metallic parts mostly, must be earth. All metallic parts of any component must be earth. यानी कि जो आईएसआई नियम कहता है वह यह कहता है कि सभी उपकरण के धात्विक भाग अर्थ किए जाने चाहिए, अर्थ वायर का रेजिस्टेंस कम से कम होना चाहिए। तो क्या होगा कि जब हम इसको टच करेंगे तो हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस कुछ और है और उस वायर का रेजिस्टेंस कम से कम है, तो धारा चाहेगी कि वो कम रेजिस्टेंस के द्वारा प्रवाहित हो जाए और मानव शरीर विद्युत के झटके से बच जाएगा। यानी to prevent electric shock from human body we must use earth all electrical equipment. तो आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो इसको फटाफट से देखते हुए आगे चलते हैं और नोट करेंगे इसको और भी अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ। One more thing, one more concept we need to get here. <clears throat> The condition is that almost electric socket is look like that, यानी कि सभी विद्युत सॉकेट जो है वो ऐसे दिखते हैं। तो यहाँ पर जो ये अर्थ वाला सेक्शन है, ये लाइन का है, न्यूट्रल का है, भाई इसको इतना बड़ा बनाने की क्या आवश्यकता है? Why earth portion must be large inside the socket. भाई ये बड़ा क्यों होता है, कभी सोचा है आपने? अर्थ का सॉकेट बड़ा इसलिए होता है to support plug pin top, यानी कि प्लग पिन टॉप का उसमें सपोर्ट मिल जाए। और दूसरी बात ये छोटी सी कॉन्सेप्ट को मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जब आपने एरिया और लेंथ ऑफ कंडक्टर पढ़ा होगा, यानी कि रेजिस्टिविटी आर बराबर रो एल बाय ए, तो यहां पर ये लेंथ हो गया, ये एरिया ऑफ कंडक्टर हो गया। भाई एरिया बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा ना। यहां पर आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना है कि एरिया बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा, यानी कि इस अर्थिंग वाले का रेजिस्टेंस पहले ही आपको बता चुका हूं कम से कम रखा जाता है, इसलिए इनके कंपैरिजन में इसका एरिया बड़ा होता है ताकि आसानी से लीकेज धारा को ये अर्थ कर सके। तो यहां पर आपने एक और कॉन्सेप्ट समझ लिया कि ये सॉकेट में अर्थिंग का पोर्शन बड़ा क्यों होता है। तो अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहेंगे टेक्निकल प्रिपरेशन। इसी तरह के शॉर्ट कॉन्सेप्ट और बेसिक कॉन्सेप्ट आसानी से क्लियर होते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए टेक्निकल प्रिपरेशन।